नमस्करोमि। स्वागतमत्र भवतां भवतां सर्वेषामपि संस्कृतविदुषां, संस्कृतछात्राणां, संस्कृतानुरागिणां, संस्कृतकर्मिणां च अस्मिन् गुरुकुल प्रसारणे। ये गुरुकुल प्रसारण है और इसमें आप सबका स्वागत है। मैं बलदेवानंद सागर आपके सामने लेकर आता हूं संस्कृतम पठ आधुनिको भव, लर्न Sanskrit बी मॉडर्न इति श्रृंखलायाः साम्प्रतं त्रिषष्टितमं व्याख्यानमस्माभिः प्रस्तूयते। हमने पिछले व्याख्यानों में देखा कि किस प्रकार से कारक और विभक्तियां Sanskrit व्याकरण में प्रभावी भाषा शुद्धि के लिए होती है। आप सब जानते हैं कारक तो सभी भाषाओं में प्रयुक्त किया जाता है जिसके आधार पर वाक्य बनता है। और हमने पद की बात कही, पद के बाद वाक्य की बात कही, और वाक्य शुद्ध कैसे हो और कौन सी विभक्ति का प्रयोग हम करें, इसके लिए हमको कारक और विभक्ति का ज्ञान होना बहुत आवश्यक है। अतएव अस्माभिः केन प्रकारेण कारक विषये अपि च विभक्ति विषये विस्तरेण पठनीयं, शिक्षणीयम्, अभ्यसनीयमस्ति। तदर्थम् अहं साम्प्रतं भवतां समक्षं किमपि विस्तरेण उपस्थापयामि पाणिनेः व्याकरणानुसारेण। भवन्तः जानन्ति यत् कारकत्वं नाम षड्विधं। तत्र वयं जानीमहे यत् कर्ता कर्म च करणं संप्रदानं तथैव च अपादानाधिकरणे इत्याहु कारकाणि षट्। एषा अस्ति परिभाषा वा विभाषा, कारिका, महाभाष्य की कारिका है जिसमें छह प्रकार के कारक की बात कही है। तो आपके सामने मैं सबसे पहले रखता हूं कि किस प्रकार से कारक का लक्षण किया गया है। क्रिया के साथ संबंध हो जिसका उसको कारक कहते हैं, और ये छह प्रकार का होता है। और उसका लक्षण महाभाष्य के अनुसार है क्रियाम करोति इति कारकम। एक लक्षण ये हो गया। दूसरा है क्रियाजनकत्वम कारकत्वम, क्रिया का जो जनक है वो कारक है, या क्रियान्वयित्वम कारकत्वम। ये तीन लक्षण सामान्य रूप से किए गए हैं। इसका सीधा सा और सरल अर्थ है कि कोई भी वाक्य हम बोलते हैं उसमें क्रिया करने वाला जो व्यक्ति है उसका सीधा संबंध है तो वहां उसमें कारक प्रभावी होगा, और जब कारक होगा तो उसमें विभक्ति कौन सी होगी उसकी जिज्ञासा हमको होगी। तो एक वाक्य मैं आपके सामने रख रहा हूं, इसमें छह के छह कारक है।
और जो संबंध और षष्ठी ये दो अलग से हैं, षष्ठी को संबंध कहते हैं और संबोधन, ये दो कारक नहीं है, लेकिन इसका वाक्यों में प्रयोग होता है। तो कारक के लिए एक वाक्य जो आपके सामने है वो है वनात् आगतः रामः सीतायै लंकायाम रावणम बाणेन जघान। ये एक वाक्य है। इसमें वन से आए हुए या वन से आकर राम ने सीता के लिए लंका में रावण को बाण से मारा। अब इसमें वनात् पंचमी है और आगत्य गम धातु का आंग उपसर्ग पूर्वक त्वा को ल्यप करके आगत्य आकर, और रामः ये करता है, और सीता यही चतुर्थी विभक्ति है, और लंकायाम ये पंचमी विभक्ति है, सप्तमी विभक्ति है, लंका, लंकायाम लतायाम की तरह, और रावणम ये कर्म है, रावण को मारा, तो इसमें द्वितीय विभक्ति हो गई है, और बाणेन बाण से मारा तो इसमें तृतीया, ये कर्ता कर्म और करण हो गया है, और जगान क्रिया है। तो इसमें इस वाक्य में बताया है कि किस प्रकार से हमें कोई अभिव्यक्ति करना है तो कौन-कौन सी विभक्ति, कौन कौन सा कारक होगा। अब हम यहां ये प्रश्न कर सकते हैं कि वनात् ये अपादान है, और अपादान जहां होता है अलग होना, ध्रुवम अपाये अपादानम ऐसा आपने सुना ही होगा, तो वो वनात् हो गया। और आगत्य ये तो उपपद विभक्ति या उपपद क्रिया कह सकते हैं, और रामः करता है, कर्तु रिप्सिततमम कर्म रावणम है, और लंकायाम अधिकरण है, और सीता यही चतुर्थी संप्रदान, सीता के लिए संप्रदान है, और बाणेन तृतीय विभक्ति बाण में उपकरण या करण जिसे साधक तमम करणम हम कहते हैं, तो ये तृतीया विभक्ति हुई। तो इस प्रकार से छह जो कारक है उसका प्रयोग करके फिर इसमें षष्ठी विभक्ति जो हम लगाते हैं वो संबंधवाचक है, उसके बारे में मैं आपको अलग से बताता हूं। तो इस प्रकार से हमने देखा कि किस प्रकार से कारक के साथ ही विभक्तियां प्रयुक्त होती है और वाक्य यदि वयं Sanskrit संभाषणं कुर्मः तदा लघु लघु वाक्येषु तत्र कारकत्वं प्रयोक्तव्यं शुद्धतया। तत्र वैकल्पिकत्वेन कानिचित् रूपाणि अपि सन्ति, तद्विषये अहं कथयिष्यामि, परं सामान्यतया कर्ता कर्म क्रिया इति वाक्यम् अंग्रेजी में या हिंदी में भी सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और वर्ब इसका हम लोग प्रयोग करते हैं, तो उसी प्रकार से Sanskrit में है। लेकिन इसके साथ साथ हम जो दूसरी विभक्तियां प्रयोग करते हैं, जिसको अंग्रेजी में एक्यूजिटिव, नॉमिनेटिव और इंस्ट्रूमेंटल, ऑब्लेटिव इस तरह से करते हैं, तो वो सभी भाषाओं में है, लेकिन Sanskrit में जो नियम है उसके कारण इसको जानना और समझना बहुत जरूरी है। तभी Sanskrit शुद्ध रूपेण वयं वक्तुं, लेखितुम अपि च भाषितुं शक्नुमः। अब हम क्या करते हैं, आगे चलते हैं कि कारकों की संख्या कितनी है। इसके बारे में मैंने पहले भी बताया है, लेकिन मैं आपको स्लाइड से बताना चाहूंगा कि कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान और अधिकरण। तो जो संबंध षष्ठी है उसको कारक, क्योंकि का, संबंध का मतलब राम की पुस्तक या मेरी लेखनी, तो इसमें कारकत्व नहीं है, क्रिया नहीं है, केवल संबंध है, इसलिए इसको कारक में नहीं गिना गया। और संबोधन, इसके लिए अलग से इसमें भी बताया गया, स्लाइड में आप देख सकते हैं कि संबंध और संबोधन वो केवल व्यवस्था के लिए है, कारक में नहीं माना जाता है। अब आगे चलते प्रथमा विभक्ति कैसे होती है, कोई लोग प्रश्न पूछ सकते हैं, तो उसका सीधा सा है स्वतंत्र कर्ता। ये सूत्र पाणिनि अष्टाध्यायी का है, जो बहुत क्रांतिकारी सूत्र है। कैसे? जो कर्ता है उसका लक्षण पाणिनि महामुनि ने किया स्वतंत्र, वो स्वतंत्र है, कोई भी क्रिया कर सकता है, इसलिए उसका लक्षण स्वतंत्र कर्ता किया है। और जब कर्ता का जो कर्म है वो इप्सिततमम कर्म, जो बहुत ज्यादा इप्सिततम माने मोस्ट डिजायर्ड जिसको हम कह सकते हैं, वो इप्सिततमम में माना जाता है। तो जो इप्सिततमम होगा वो उसमें कर्म होगा, और कर्म में द्वितीया होती है और कर्ता में प्रथमा होती है, तो आप जानते ही हैं। तो वनात् आगत्य रामः सीतायै रावणं बाणेन जघाम, जघान, उसमें रावणम इप्सिततम है, इसीलिए उसमें द्वितीय विभक्ति हो गई। आगे चलते हैं, तीन भेद किए हैं वाक्यों के, ये भी जानना बहुत जरूरी है। अंग्रेजी या हिंदी में हम उसको कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य कहते हैं, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस। लेकिन Sanskrit में एक और भेद है, भाववाच्य, भूयते, वो भूयते, इस तरह से प्रयोग होंगे, हुआ जाता है, किया जाता है, सोचा जाता है, तो ये भाववाच्य होता है। लेकिन दूसरी भाषाओं में एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस, कर्तृवाच्य और कर्मवाच्य होता है। तो कर्तृवाच्य है तो उसमें कर्ता प्रधान होता है, कर्मवाच्य है तो उसमें कर्म प्रधान होता है, और भाववाच्य अगर वाक्य है तो उसमें भाव प्रधान होता है। उदाहरण के लिए मैं आपको आपके सामने रखता हूं कि किस प्रकार से इसको विशेष परिभाषित करने के लिए अष्टाध्यायी में महामुनि पाणिनि ने एक सूत्र दिया, प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा। इस सूत्र की व्याख्या हम पहले भी व्याख्यानों में कर चुके हैं कि प्रातिपदिक अर्थ, अब प्रातिपदिक शब्द को जानना इसलिए जरूरी है कि क्या कहना चाहते हैं।
पद शब्द है और प्रति शब्द है। प्रतिपद से प्रातिपदिक बनेगा, माने प्रत्येक पद, प्रत्येक शब्द, ये कह सकते हैं। शब्द एक अक्षर का हो, दो अक्षर का हो, ढाई अक्षर का हो, वो शब्द जो है पद जिसको हम बोलते हैं, उससे जुड़ा हुआ प्रातिपदिक। और प्रातिपदिक जब पद बन जाता है तो वो सार्थक होता है, उसका कोई मीनिंग होता है, कोई अर्थ होता है, निरर्थक कोई पद नहीं हो सकता है। ये व्याकरण का अपना नियम है, अनुशासन है। तो प्रातिपदिक अर्थ में और लिंग मात्र में, वचन जिसको कहते हैं, लिंग कहते हैं, मैस्कुलिन, फेमिनिन, न्यूट्रल, तो ये लिंग मात्र कहा जाएगा। और परिमाण, जो नाप तौल के लिए परिमाण किया जाता उसमें, और वचन में एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, इसमें क्या होता है, प्रथमा विभक्ति होती है। तो इसीलिए रामः विद्यालयम गच्छति है तो राम स्वतंत्र करता है और ये प्रातिपदिकार्थ है, तो इसमें प्रथमा विभक्ति हुई। विद्यालय इप्सिततमम है राम का, तो उसमें कर्म हुआ, तो द्वितीय विभक्ति हुई, विद्यालयम गच्छति। अब इसको ये कर्तृवाच्य है, अब इसको हम कर्मवाच्य अगर बना दे, बना देंगे तो कर्म प्रधान हो जाएगा, और कर्म में रामः रामेण तृतीय विभक्ति इसमें आएगी। विद्यालयः गम्यते, राम के द्वारा विद्यालय जाया जाता है, तो कर्ता में तृतीया और जो जो कर्म कर्तृवाच्य में है उसमें प्रथमा हो जाएगी, और गम्यते ये आत्मनेपदी क्रिया होगी, रामेण विद्यालयः गम्यते। और भूयते, विचार्यते, कल्प्यते, बभूयते, ये भाववाची है, तेन बभूयते, तेन क्रियते इत्यादि ये भाववाची है। तो तीन प्रकार के वाक्य हमें समझने चाहिए। इतः परम अहम अग्रे गच्छामि। संबोधने च सूत्र है, संबोधन में भी प्रथमा होती है। हे राम, हे सीते, हे लते, तो इस तरह से संबोधन एड्रेस करने में प्रथमा विभक्ति होगी। और उक्ते कर्तरी प्रथमा, जो उक्त कहा गया है, सो सेड, जो कहा गया है वो कर्ता, उसमें प्रथमा विभक्ति होगी। और द्वितीय विभक्ति पर हम जब आते हैं तो वो कर्म कारक कहा जाता है। आप स्लाइड में देख रहे होंगे कि किस तरह से अष्टाध्यायी का सूत्र कर्तुः ईप्सिततमं कर्म, कर्तुः कर्तृ शब्द का जो षष्ठी एक वचन है वो कर्ता कर्तारौ कर्तारः कर्तारम कर्तारौ कर्तृन कर्त्रा कर्तृभ्याम कर्तृभिः, कर्त्रे कर्तृभ्याम कर्तृभ्यः, और पंचमी में कर्तुः, कर्तृभ्याम कर्तृभ्यः, और षष्ठी में कर्तुः विसर्ग आएगा। और इप्सिततमम, इप्सा, इप्सते, तो इच्छा अर्थ में कर्ता का जो इप्सितम है, जो चाहा हुआ, डिजायर्ड, मोस्ट डिजायर्ड है, वो कर्म होगा। और कर्म में क्या होगा? कर्मणि द्वितीया, कर्म में द्वितीया विभक्ति होगी। और इसीलिए रामः विद्यालयं गच्छति में विद्यालयम में द्वितीया विभक्ति हुई। अब आगे कुछ वाक्य मैंने इसमें दिखाने का प्रयास किया है कि रामः गृहं गच्छति, छात्रः विद्यालयं गच्छति, अहं जलं पिबामि, और बालकाः फलानि खादन्ति, सः नगरं गच्छति, भक्तः हरिं भजति। तो ये जो छह वाक्य आपके सामने हैं, तो इसमें गृहम, विद्यालयम, जलम, फलानि, नगरम, हरिम, ये सब में कर्म हुआ है। और कर्ता कौन कौन है? प्रथम वाक्य में राम है, द्वितीय में छात्र है, तृतीय में अहम है, चतुर्थ में बालकाः, बहुवचन बालक शब्द का है, और पांच में सह है, और छठे वाक्य में भक्तः, और क्रिया तद अनुसार होगी। तो इस प्रकार से हम समझ सकते हैं कारक की प्रक्रिया को। अब हम आगे देखते हैं अकथितम च। अब ये पाणिनि व्याकरण का जो सूत्र है उसमें विस्तार ये बता बताया गया है कि अपादान, संप्रदान, करण आदि कारकों के द्वारा जो अविवक्षित कारक कर्म संज्ञक होता है, जो कारक विवक्षित माने जिसकी कहने की इच्छा है लेकिन कहा नहीं गया है, उसमें भी कर्म संज्ञा होगी। जैसे दुह आदि धातुएं, जो 16 धातु, वो अभी आपके सामने मैं रखूंगा, 16 द्विकर्मक धातु ये, उसमें आ, जैसे रामः या गोविंदः अजाम नयति है, नी धातु है, नयति नयतः नयन्ति, तो ये द्विकर्मक है। तो अजाम नयति, अजा माने बकरी या गाम गाय को ले जाता है, गोविंदः अजाम नयति, गोविंद अजा को या धेनुम नयति गाय को ले जाता है। तो अब यहां विवक्षित तो धेनु, अजा या गाम है, लेकिन अविवक्षित क्या है? कहां ले जाता है? गांव में ले जाता है या चराने को ले जाता है या गौशाला में ले जाता है। इस तरह जो अविवक्षित आ, कहीं जो है कारक है तो वहां कर्म हो जाएगा। जैसे गोविंदः धेनुम ग्रामम नयति, या गोविंदः धेनुम गोष्ठम नयति। गोष्ठ कहते हैं जहां पशुओं को चारा दिया जाता है, और गाम माने ग्रामम माने गांव को, तो या वनम नयति, गोविंदः धेनुम वनम नयति, तो धेनुम भी है और वनम भी है, दोनों में कर्म हो गया है। तो ये अविवक्षित अकथितम च कहा नहीं है, लेकिन उसकी विवक्षा सहज होती है। और ये सोलह क्रियाएं हैं जो आपके सामने मैं रखता हूं। आ, ये क्रियाएं हैं जो द्विकर्मक है, माने इसके कर्म दो होता है। जैसे द्रुह है या जैसे याच है, बलि ही भक्तिम याचते, तो बलि भक्ति की याचना करता, बलि राजा का हम जानते हैं, नाम सुना है पुराणों में। तो बलि ही हरिम भक्तिम याचते, हरि से भक्ति मांगता है। तो यहां हरि में पंचमी कोई कहेगा कि पंचमी होनी चाहिए, हरि से भक्ति मांगता, तो नहीं, यहां कर्म अविवक्षित जो अपादान है वहां कर्म हो जाएगा। तो ये सोलह धातु है जो आपके सामने स्लाइड पर है, आप देख सकते हैं। और इसमें ये द्विकर्मक धातु है, एक अपना कर्म है और एक अविवक्षित कर्म है, तो उसमें भी कर्म द्वितीय विभक्ति हो जाएगी। इस तरह से मैंने संक्षेप में आपके सामने ये बात रखने का प्रयास किया है। अनेन सहैव व्याकरणम अत्र पूर्णतामेति व्याकरण प्रभागः। सांप्रतं वयं लघ्वीम् एकां कथाम् आश्रित्य अग्रे सरामः। कथा कौमुदी। अत्र पंचतंत्रस्य कथा अस्ति, भवन्तः जानन्ति। अत्र लेखकः विष्णुशर्मा वर्तते। आरंभे वयं मंगलाचरणं कुर्मः। ॐ नमः शारदा गणपति गुरुभ्यः महाकविभ्यो नमः। अब संगति क्या है? पिछले व्याख्यान में हमने देखा कि किस प्रकार से पिंगलक और दमनक उसमें बात चल रही होती है, और दमनक का पूरा जो षड्यंत्र है, साजिश है कि किस प्रकार से जो बैल संवर्धक है उसको अलग किया जाए या उसको मार दिया जाए। तो ये किसी प्रकार से कूटनीति से पिंगलक नाम के शेर को उसको मनाता है और अलग अलग तरह की कहानियां कहता है और नीति का उपदेश देकर पिंगलक को कन्विंस करने का प्रयास करता है। तो पहला श्लोक था जो हम पढ़ चुके हैं, न य विज्ञातशीलस्य प्रदातव्यः प्रतिश्रयः मत्कुणस्य च दोषेण हता मंद विसर्पिणी। अविज्ञातशीलस्य, यस्य शीलं ज्ञातं नास्ति सः अविज्ञातशीलः, तस्य अविज्ञातशीलस्य, जिसके चरित्र के बारे में हमको पता नहीं है कि उसका स्वभाव कैसा है, उसकी सोच कैसी है, उसके संस्कार कैसा है, उसको वो अविज्ञातशील कहा जाएगा। और षष्ठी विभक्ति में अविज्ञातशीलस्य प्रतिश्रयः, प्रतिश्रयः आश्रयः या निवासः या शरणम, उसको प्रतिश्रय, सहारा या निवास या मदद भी कहिए, प्रतिश्रय, उसको रुकने के लिए अगर वो आता हमारे पास तो उसको प्रतिश्रय कहेंगे। न प्रदातव्य, नहीं देना चाहिए। दा धातु प्रउपसर्ग और तव्यत प्रत्यय हो गया है। तो जो जिनके बारे में अज्ञात कुलशील है उसको हमें ठहराना नहीं चाहिए या अपने साथ नहीं रखना चाहिए। अब जो कहना चाहता है दमनक कि मतकुणस्य च दोषेण, मतकुण माने एक खटमल जिसको अग्निमुख जिसका नाम है, उसकी वजह से जो मंद विसर्पिणी युका, जू जिसको कहते हैं, उसका नाम मंद विसर्पिणी रखा है, वो कैसे मारी गई। तो पिंगलक कहता है कथमेतत्, ये कैसे, सोब्रवीत, दमनको अब्रवीत। दमनक ने कहा अस्ति कस्यचिन् महिपतेर मनोरमम शयन स्थानम। ये हम पढ़ चुके हैं, किसी राजा का बहुत सुंदर शयन स्थान था, बेडरूम था, और तत्र श्वेत तर पट युगल मध्य संस्थिता मंद विसर्पिणी युका प्रतिवसति स्म। उसमें जो बेड शैया थी उसमें सफेद, और सफेद में भी श्वेत तर, और ज्यादा सफेद, ब्राइट व्हाइट, और अगर तम प्रत्यय लगा देंगे तो बहुत ही ज्यादा सफेद को श्वेत तम कहेंगे। Superlative degree, relative degree, comparative degree जैसे हम बोलते हैं। तो श्वेत तर पट, पट माने वस्त्र, युगल माने दो, दो पट बिछे हुए थे और उसके बीच में संस्थिता रहने वाली मंद विसर्पिणी युका प्रतिवसति स्म। नाम था मंद विसर्पिणी, धीरे धीरे चलने वाले को मंद विसर्पी बोलते हैं। युका माने जू जो है वो रहती थी। साच तस्य महीपते रक्तम आस्वादयन्ति सुखेन कालम नयमाना तिष्ठति। ये विष्णु शर्मा जी की अपनी स्टाइल है, शैली है कि कैसे कहानी को अच्छी तरह से सरल वाक्यों में कहना और उसकी गति को, स्पीड को, कहानी की स्पीड को बनाए रखना। साच वो युका मंद विसर्पिणी तस्य महीपते, उस राजा का रक्तम खून, रक्त आस्वादयंती, उसका स्वाद लेती थी और सुख से आराम से कालम नयमाना समय बिता रही थी। हुआ क्या कि उस समय उसका जो चोष लेह्य स्वाद्वाहार वशाद अस्य शरीरे यन्मिष्टम रक्तम संजातम तस्य तद आस्वादेन सौख्यम संपादयामि जिह्वाया इति। अब वो मतकुण अग्निमुख नाम का आया खटमल, जिसकी कथा हम पहले सुन चुके हैं, तो उसको मंद विसर्पिणी कहती है, कथम भवान अत्र आगतः। तो वो कहता है कि मैंने बहुत जगह अनेक प्रकार का खून रक्त पिया है, लेकिन यहाँ राजा जो अनेक प्रकार का आहार, चोष लेह्य, इस प्रकार चूसने वाला, चाटने वाला जो अनेक प्रकार के व्यंजन है, छत्तीस प्रकार छप्पन प्रकार के हमारे यहाँ व्यंजन माने जाते हैं, उसको खाने के और अनेक प्रकार का पेय पीता है तो इसका मधुर मीठा खून है वो मैं पीना चाहता हूँ। और वो एक नीति की बात कहता है अग्निमुख, रंकस्य नृपतेर्वापि जिह्वा सौख्यम समम स्मृतम। ये मंद विसर्पिणी को कन्विंस कर रहा है कि चाहे रंक व्यक्ति हो, गरीब से गरीब, या नृपति हो या राजा हो, बड़ा या छोटा, उनका जो जिह्वा सौख्यम है, माने जीभ का सुख, स्वाद का जो सुख है, वो तो बराबर होता है, चाहे राजा हो चाहे रंक हो, सबको स्वाद और जीभ का जो मतलब आस्वाद है वो समान लगता है। तन्मात्रम च स्मृतम सारम तदर्थम यतते जनः। और व्यक्ति उस स्वाद के लिए ही तो प्रयास करता है, उस स्वाद के लिए ही तो वो ज्यादा अपनी प्रयास कोशिश करता है। तो इसीलिए अग्निमुख कहता है मुझे यद्येव न भवेल्लोके कर्म जिह्वा प्रतुष्टिदम तन्न भृत्यो भवेत् कश्चित् कस्यचित् वशगो अथ अथवा। अब इस श्लोक का अर्थ है कि अगर ऐसा ना होता तो कोई किसी की गुलामी ना करता। सहजः अर्थः यद्येव न भवेन् लोके, अगर ऐसा संसार में नहीं होता दुनिया में, तो जिह्वा प्रतुष्टिदम, अपनी जीभ को सुख देने वाला जो कर्म है वो तन्न भृत्यो भवेत, कोई किसी का गुलाम ना होता, कस्यचित वशगो, या किसी के बस में नहीं होता, सब स्वतंत्र होते। लेकिन स्वाद के कारण या पेट भरने के कारण व्यक्ति गुलामी करता है और किसी के कंट्रोल में आता है। अग्निमुख मत्कुण मंद विसर्पिणी को कन्विंस करता है। Sanskrit भाषया वदामि चेत् अत्र मत्कुणः अग्निमुख नामा अत्र नृपतेः शयनस्थानम् आगत्य तत्र पूर्वस्थितां मंदविसर्पिणीं स्वीयविचारैः अनुनयति, अनुसर्तुं प्रेरयति। प्रथमः श्लोकः अस्माभिः पठितः, यद्येव न भवेल्लोके कर्म जिह्वा प्रतुष्टिदं तन्न मृत्यो तन्न भृत्यो भवेत् कश्चित् कस्यचित् वशगोऽथवा। अपरः श्लोकः अस्ति, यद सत्यं वदेन्मर्त्यो यद्वा सेव्यं च सेवते यद्गच्छति विदेशं च तत्सर्वम् उदरार्थतः। अत्र मत्कुणः जीवनस्य व्यावहारिकं सत्यं व्याख्यापयति। जीवन का जो व्यावहारिक सत्य है, विष्णु शर्मा जी इस मत्कुण अग्निमुख के मुख से कहलवा रहे हैं कि अगर उदर पेट को भरना है तो व्यक्ति क्या क्या करता है। असत्यम वदेत, झूठ भी बोलता है, मर्त्य माने मनुष्य। यद्वा असेव्यम च सेवते, जो असेव्य है, जिसकी सेवा नहीं करनी चाहिए उसकी भी सेवा करता है, क्योंकि वहां से धन मिलेगा, पैसा मिलेगा और उससे जीवन चलेगा। यद विदेशम च। व्यक्ति अपनी जन्मभूमि छोड़कर अपने परिवार और कुटुंब के लोगों को भी छोड़कर विदेश जाता है। क्यों? तत्सर्वम उदरार्थतः। ये सब कुछ पेट के लिए है। क्योंकि पेट ना होता तो ये सब गुलामी ना करनी पड़ती, झूठ ना बोलना पड़ता और कि असेव्य की सेवा नहीं करनी करनी पड़ती। तो इसीलिए मतकुण कहता है, मैं यहाँ आया हूं राजा के पास क्योंकि मुझे मुझे इसका मीठा खून रक्त पीना है। उदरार्थतः जो शब्द है पेट के लिए, तो एक बहुत बड़े अच्छे संत हो गए हैं, निश्चल दास करके हैं, उनका एक लौकिक भाषा में ग्रंथ है, उसमें वो छंद है, लेकिन वो कहते हैं पेट दियो बड़ो पाप कियो। हे ईश्वर, तुमने सब कुछ दिया, बहुत अच्छा किया, ये धरती बनाई, पहाड़ बनाया, ये नदियां बनाई, ये हवा बनाई, ये सारा संसार बहुत अच्छा है, सब कुछ आपने बहुत अच्छा किया, लेकिन जो मनुष्य को पेट दे दिया है, पेट दियो बड़ो पाप कियो, बहुत बड़ा, क्योंकि पेट की वजह से आदमी सारे कर्म करता है। यहाँ मतकुण और मतकुण के व्याज से उसके बहाने विष्णु शर्मा जी यही संदेश दे रहे हैं। और आगे कहने के लिए मंद विसर्पिणी को अग्निमुख कहता है, तन्मया गृहागतेन बुभुक्षया पीड्यमानेनापि त्वत्सकाशाद भोजनम अर्थनीयम। इसीलिए मैं मया गृहागतेन तुम्हारे पास, तुम्हारे घर में आया हूं, उस जू के पास वो खटमल आया है। बुभुक्षया, बुभुक्षा कहते हैं भूख को। हम अभी देखेंगे आगे के सेगमेंट में जब वाक्य वाक्यानाम अभ्यासम करिष्यामः, मैंने आज सनंत धातुओं का भी प्रयोग किया है जो इच्छा अर्थ में होता है, जैसे भोक्तुम इच्छा बुभुक्षा, कर्तुम इच्छा चिकीर्षा, ये व्याकरण का सन प्रत्यय होता है और शब्द बनता है। तो बुभुक्षा माने खाने की इच्छा। इसी तरह मोक्तुम इच्छा मुमुक्षा, जो छूटने की इच्छा करता, मोक्ष की इच्छा करता, उसको मुमुक्षा कहते हैं। तो सन प्रत्यय होता है, धातु को द्वित्व होता है, इसलिए दो बार मु मु मुमुक्षा, और इसी तरह से बु भू भ को ब बन जाएगा, बुभुक्षा माने भूख, बुभुक्षया भूख की वजह से, खाने की इच्छा की वजह से, पीड्यमानेनापि मैं बहुत भूख से सताया हुआ हूं, त्वत्सकाशा तुम्हारे पास भोजनम अर्थनीयम, जो खाना है वो मुझे तुमसे मिले, इस राजा का मीठा खून मैं पी सकूं, इसीलिए मैं तुम्हारे पास आया हूं। तन्न त्वया एकाकिन्या एकाकिन्या अस्य भूपते है रक्त भोजनम कर तुम, इसलिए तुम अकेले इस राजा का खून नहीं पी सकती हो। तन्न इसलिए तुम नहीं, त्वया तुम्हारे द्वारा, एकाकिन्या त्वया एकाकिन्या तुम्हारे द्वारा अकेली, अस्य भूपते इस राजा का रक्त भोजनम जो खून पीने का खाने का तुम्हारा कर तुम युज्यते, वो ठीक नहीं है, मुझे भी इसमें हिस्सा मिलना चाहिए।
तच्छ्रुत्वा मंद विसर्पिणी आह, वो सुनकर मंद विसर्पिणी नाम की जो जू है उसने कहा, भो मत्कुण, अरे खटमल, अस्य नृपतेर निद्रावशम गतस्य रक्तम आस्वादयामि। मैं क्या करती हूं, ये राजा जब सो जाता है, अस्य नृपतेर, इस राजा के निद्रावशम गतस्य, ये जब सो जाता है तब मैं रक्तम, तब मैं खून का स्वाद लेती हूं। पुनस्त्वम, और तुम क्या हो, अग्निमुखा, तुम्हारा नाम अग्निमुख है, बहुत शार्प हो तुम, तेज हो, चपलश्च, और तुम बहुत चंचल हो। तद यदि मया सह रक्तपानम करोषि, मेरे साथ अगर तुम खून पियोगे, तत् तिष्ठ, उससे तुम रुको, क्योंकि मैं भी पीऊंगी और तुम भी पियोगे तो क्या होगा, राजा एकदम जग जाएगा या हमें हो सकता पकड़ लिया जाए। इसीलिए अभीष्टतर रक्तम आस्वादय, मैं पी लूं उसके बाद तुम अपनी इच्छा से जितना चाहो राजा का खून पीना। सोब्रवीत, मत्कुण ने कहा, भगवती एवं करिष्यामि, हे मैडम भगवती, आदर के लिए मंद विसर्पिण हो गए, मैडम आप जैसे कहती है ना वैसा ही मैं करूंगा। यावत्त्वं नास्वादयसि प्रथमं नृपरक्तम, जब तक तुम राजा के खून को पहले नहीं पी लेती हो, तावन मम, तब तक मैं देवगुरु कृतः शपथ, मैं सौगंध खाता हूं, मैं शपथ लेता हूं, किसकी, देव, देवताओं की, गुरु माने अपने गुरु की, कृतः शपथ, देवताओं की और गुरु की मैं शपथ लेके कहता हूं, यदि तद आस्वादयामि, अगर मैंने अगर खून पिया पहले तो मैं शपथ सौगंध से कहता हूं पहले तुमको पीने दूंगा, बाद ही में मैं पीऊंगा, मैं पहले नहीं खून पीऊंगा। एवं तयोः परस्परं वदतोः, इस प्रकार से वो दोनों परस्पर बातचीत कर रहे थे। स राजा तच्छयनम आसाद्य प्रसुप्तः। जैसे अब यहां मैं व्याकरण की बात आपको बताना चाहूंगा। वदत क्षत्रि प्रत्यय और वदतोह, वदन क्षत्रि प्रत्यय प्रथमा एक वचन हो गया, षष्ठी द्विवचन में वदतोह बनेगा क्षत्रि प्रत्यय शब्द का वद धातु से। तो तयोह वदतो, उन दोनों के परस्परम ऐसा बोलने पर स राजा तत्शयनम, और यहां तत् को त को च हो गया, श्चुत्व जिसको कहते हैं, तत्शयनम जिसको हम पहले पढ़ चुके हैं, आसाद्य आकर प्रसुप्त सो गया। अथासौ मत्कुणो जिह्वालोल्योत्कृष्टोत्सुक्या जाग्रतम अपि तम महिपतिम अदशत। अब क्या होता है कि ये बहुत ही चंचल था और चंचल होने की वजह से इसने क्या किया, जिह्वा, अपनी जीभ की लोलुपता जो है उसका आकर्षण या स्वाद जल्दी चखने की वजह से उत्कृष्ट औत्सुक्य, बहुत बड़ा उसकी उत्सुकता बढ़ी थी, जल्दी से मैं राजा का रक्त पीऊं।
और जागृतम अपि तम महीपतिम, जागते हुए राजा का भी वो महीपति को अदशत, उसने उसको दंश मारा, उसको काटा, क्योंकि सोया तो था नहीं। वो मंद विसर्पिणी सोने पर नृपति को उसका खून पीती थी, जिससे राजा को पता नहीं चलता था। लेकिन मतकुण ने, ये खटमल ने जागते हुए राजा का एकदम अपना जो नोक से, अपने दांत से दंश दिया और अथवा साधु इदम उच्यते, क्यों? कि उसकी जिह्वा की चपलता की उत्कृष्ट औत्सुक्य के कारण। अब ये शब्द है जिसको हमें देखना होगा, जिह्वा शब्द है, लोल शब्द से लौल्य बनेगा, उसके बाद उत्कृष्ट है और उत्सुक से औत्सुक्य बनेगा। थोड़ा कठिन भाषा का प्रयोग किया है मतकुण को बताने के लिए कि उसकी जिह्वा, जीभ की चपलता और उसमें बहुत ज्यादा जो उत्सुकता थी, पंचमी एक विभक्ति एक वचन में उत्सुक्या जागृतम, तो तभी यहां जश्त्व की वजह से ज हो गया है। उत्कृष्टा औत्सुक्या जागृतम अपि तम महिपतिम अदशत, दशति दशतः दशंति, अदशत अदशताम अदशत, दश माने दंश दिया, काटा। अब इस बहाने विष्णु शर्मा जी नीति का उपदेश देते हैं, अथवा साधु इदम उच्यते, सही ही कहा है। स्वभावो नोपदेशेन शक्यते कर्तुमन्यथा सुताप्तमपि पानीयं पुनर्गच्छति शीतता। यहां एक बहुत बड़ा मनोविज्ञान का सूत्र विष्णु शर्मा जी रख रहे हैं कि व्यक्ति का जो स्वभाव है वो उपदेश के द्वारा बदला नहीं जा सकता है। स्वभाव माने व्यक्ति की जो नेचर है वो यथावत रहती है। गीता का अध्ययन हम करें तो उसमें भी कहा है प्राण और प्रकृति साथ में जाती है। माने व्यक्ति जैसा बनता है, बनते बनते उसका जो स्वभाव होता है वो उपदेश के द्वारा बदला नहीं जा सकता है, या बहुत परिश्रम से कोई परिवर्तन लाया जा सकता, कोई खास ही प्रभाव डाला जाए। तो स्वभाव, अपना ऑन नेचर, अपनी जो प्रकृति है, उपदेशेन अन्यथा कर्तुम न शक्यते, उपदेश के द्वारा उसको बदला नहीं जा सकता है, चेंज नहीं किया जा सकता है। सुतप्तम अपि पानीयम, उदाहरण के रूप में वो कहते हैं कि पानी है, जल, वो बहुत गर्म कर लीजिए, गर्म हो गया, लेकिन पुनर्गच्छति शीतताम, फिर वो उसका स्वभाव है, पानी हमेशा ठंडा हो जाएगा। तो जो सुतप्त है, बहुत गर्म किया हुआ पानी है, कुछ देर आप रख दीजिए फिर ठंडा हो जाएगा, वो उसका स्वभाव है। तो व्यक्ति का जो स्वभाव है उसको केवल उपदेश से नहीं बदला जा सकता है, कुछ खास क्रिया किया, अभ्यास करे, कोई प्रभाव ले तो थोड़ा चेंज आ सकता है। तो यहाँ अग्निमुख ने क्या किया, सोए हुए राजा का खून पीने की बजाय जागते हुए राजा को दंश दिया। होता क्या है, यदि स्याच्छीतलो वहनी, एक और विष्णु शर्मा जी उदाहरण देते हैं, यदि स्याच्छीतलो वहनि शीतांशुर दहनात्मकः न स्वभावोत्र मर्त्यानां शक्यते कर्तुमन्यथा। एक और उदाहरण के द्वारा वो समझाते हैं विष्णु शर्मा जी कि शीतांशु, शीतांशु कहते हैं चंद्रमा को, शीत, शीतः, शीताः अंशवः यस्य स शीतांशु, जिसके किरण ठंडी होती, सूर्य की किरणें गर्म होती है लेकिन चंद्रमा की किरणें चांदनी जैसे ठंडी होती है। तो अगर चांद भी दहनात्मक गर्म हो जाए और वहनी भी शीतल हो जाए, यानी आग भी ठंडी हो जाए और चांद भी अपना जलाना शुरू कर दे, ऐसा भी होने पर भी न स्वभावोत्र मर्त्यानाम, मर्त्य मनुष्य, मनुष्य का जो स्वभाव है, शक्यते कर्तुमन्यथा, मनुष्य का स्वभाव नहीं बदला जा सकता है। मनुष्य से प्राणी अर्थ है, जीव जंतु सभी आ जाते हैं इसमें। अथासौ महिपति सुचग्र विद्धैव तच्छयनं त्यक्त्वा तत्क्षणात् एव उत्थितः। जैसे ही डंक मारा मत्कुण ने, खटमल ने, तो वो महीपति राजा है, वो सुचग्र विद्धा, सौ की नोक के द्वारा किसी को दंश दिया जाए उस तरह से, इव तच्छयनम त्यक्त्वा, एकदम खड़ा हो गया झट से, झटिति उत्थाय तत्क्षणादेव उत्थित, उसी समय शयन छोड़ के, अहो ज्ञायताम अत्र प्रच्छादन पटे मत्कुणो यूका वा नूनम तिष्ठति येनाहम दष्टति। अपने जो कर्मचारी थे या पास में जो सिक्योरिटी वाले थे उसको बुला के वो कहता है, अहो अरे जल्दी से देखो, ज्ञायताम देखो जरा जानकारी लो, अत्र प्रच्छादन पटे, ये मेरे बिस्तर में जो पट बिछा हुआ है, जो चादर बिछी है, उसमें मतकुण या तो खटमल है युका या जू है, और नूनम तिष्ठति, जिसने मुझे काटा है। अथ ये कंचुकिनस्तत्र स्थिताः ते सत्वरम प्रच्छादन पटम गृहीत्वा, जो वहां कंचुकी थे, जो रक्षक थे, उन्होंने जल्दी से वो प्रच्छादन पट, माने ऊपर की जो आस्तरण था, जो बिछोना, जो चद्दर बिछी हुई थी, उसको गृहीत्वा देखकर सूक्ष्म दृष्टा, बड़ी जांच की, वीक्षाम चक्रु, उन्होंने बहुत जांच की। अत्रांतरे, इस बीच में, मीनवाइल, स मत्कुण चापल्यात खट्वांतम प्रविष्टः। चपल था, तेज था, शार्प था, उसने क्या किया, उस खटमल ने चापल्यात, अपनी चपलता के कारण जो खटिया पलंग था उसके अंतः कहीं घुस गया। सा मंद विसर्पिणी अपि, जो जू थी युका, वो वस्त्र संध्यंतर्गता, दो चादर के बीच में जो कपड़ा था उसकी जो संधि थी तय किया हुआ था तो वहां छुप गई, लेकिन तेर दृष्टा जो कंचुकी थे सिक्योरिटी गार्ड वाले, उन्होंने उसको देख लिया, व्यापादिता च, और उसको मार दिया। अतोहम ब्रवीमि, इसीलिए दमनक कहता है न ह्य विज्ञातशीलस्य प्रदातव्य प्रतिश्रय, इस तरह से। एवं ज्ञात्वा त्वेष बध्यः, इसीलिए हे अपने पिंगलक को, राजा को बोलता है दमनक कि आप इसको मार दीजिए, इस बैल को, संवर्धक को मार दीजिए। नो चेत त्वाम व्यापादयिष्यति, अन्यथा सह त्वाम हनिष्यति। उक्तम च, इसीलिए उन्होंने एक और श्लोक कहा और इसके बाद ही पिंगलक आह कथमेतत्, क्योंकि एक और ककुद्रुम की कथा शुरू हो जाएगी। ककुद्रुम जो है वो त्यक्त्वाश्चाभ्यंतरायेन बाह्याश्चाभ्यंतरीकृता स एव मृत्युम आपनोति यथा राजा ककुद्रम। एक राजा सियार, जिसको नीला सियार या नकली सियार की कहानी हम सब जानते हैं, उसका नाम रखा है विष्णु शर्मा जी ने ककुद्रुम। कैसे ककुद्रुम राजा मर गया, तो पिंगलक कहता है कथमेतत् कैसे, सो ब्रवीत, दमन को ब्रवीत, वो कहानी शुरू होती है। एवं वयम अत्र लघुकथायाः समापनं कृत्वा अग्रे सरामः। साम्प्रतम् अस्माभिः तृतीये क्रमे we are entering in the third segment, यत्र वयम् अभ्यासं करिष्यामः संस्कृतवाक्यानां। यथा वयं कुर्मः संस्कृतसम्भाषणाभ्यासः क्रियते, तत्र कानिचित् वाक्यानि मया पूर्वम् अत्र उपस्थापितानि आसन्। भवद्भिः पूर्वतने व्याख्याने एतानि दृष्टानि। यथा बालकः युवकः भवितुम् इच्छति, और जो इच्छति है भवितुम् इच्छति तो उसका सनंत प्रत्यय बुभूषति हो जाएगा और सन प्रत्यय करके। और इसी तरह से माया संस्कृतम पठितुम इच्छति, माया संस्कृतम पिपठीषति। तो ये सनंत वाक्यों का हमने अभ्यास किया था, आपने पिछले व्याख्यान में जाना ही है। और अब हम आगे कुछ और वाक्य लेते हैं और जिसमें यगम यंगंत धातु का रूप कैसे होगा। यंग प्रत्यय Sanskrit व्याकरण के अनुसार बार बार करने के अर्थ में आता है। किस तरह से? जैसे सुशीलः विद्यार्थी गृहेपि पाठम पुनः पुनः पठति। अब ये जो पुनः पुनः है, बार बार जो आवृत्ति करना है या रिपीटेड एक्शन करना है, तो Sanskrit के व्याकरण की विशेषता यह है कि उसमें एक यंग प्रत्यय धातु में हो जाएगा और पठ की जगह पापठ्यते हो जाएगा। पुनः पुनः पठति इतना जो स्थान है शब्दों का, उसकी जगह पापठ्यते, यानी सुशीलः विद्यार्थी गृहेपि पाठम पापठ्यते, माने पुनः पुनः पठति। इसी प्रकार से एक दूसरा हम वाक्य लेते हैं, जैसे कि पा पेपीयते, पेपीयते माने पुनः पुनः पातुम इच्छति, बार बार पीना, पानीयं पुनः पुनः पिबन्ति, तो पेपीयन्ते माने बार बार पीता है। तो ये यंग लुगंत प्रयोग है। यंग यगंत धातु है और उसमें पापठ्यते, पेपीयन्ते, शाशय्यते, नरीनृत्य, मयूराः वने नरीनृत्यन्ते, तो नृत्यति है धातु और उससे आत्मनेपदी रूप बन जाएगा यंग प्रत्यय करने पर, और नरिन मयूराः नरीनृत्यन्ते माने पुनः पुनः नृत्यम कुर्वन्ति। इसी प्रकार से कर्मकराः पुनः पुनः कर्म कुर्वन्ति, कर्मकराः कर्म चेक्रियन्ते माने वो कर्म करते हैं। इस प्रकार से ये रूप चलेंगे। एवं ही अस्माभिः यदा Sanskrit संभाषणं क्रियते तदा एता एतेषां धातूनां प्रयोगः अपि कर्तुं पार्यते। अहम् अत्र वदामि, पुनः पुनः कथयामि, अत एव यङ् धातूनां प्रयोगः क्रियते चेत् तर्हि उच्यते, मया एतत् कथ्यते, क्रियते इत्यादि धातूनामपि प्रयोगः कर्तुं पार्यते। तत्र मया एकं पटलं प्रदत्तमस्ति, अत्र स्लाइड् इत्यत्र कुछ कर्ता है और धातु है और किस तरह से हम इसको वाक्य बना सकते हैं, ये आपके अभ्यास के लिए। भवन्तः एतद् अभ्यस्तुं पारयन्ति, अभ्यासं कृत्वा तत्र वाक्यानि विरचयितुं शक्नुवन्ति भवन्तः। येन अभ्यासः भविष्यति, केन प्रकारेण अस्माभिः यङन्तधातूनामपि प्रयोगः कर्तुं पार्यते इति। साम्प्रतम् अन्तिमे क्रमे वयं प्रवेशं कुर्मः। श्रीमद्भगवद्गीतायाः अभ्यासः, अभ्यासेन सह संस्कृतस्यापि अभ्यासः भविष्यति। अस्माभिः पूर्वं श्लोकत्रयं पठितं, न चैद्विद्मः कतरन्नो गरीयो यद्वा जयेम यदि वा नो जयेयुः यानेव हत्वा न जिजीविषामस्तेव स्थिता प्रमुखे धार्तराष्ट्रा। श्रीमद्भगवद्गीतायाः द्वितीय अध्यायस्य षष्ठोऽयं श्लोकः। अपि च कार्पण्यदोषोपहतस्वभावः पृच्छामि त्वां धर्मसम्मूढचेताः यच्छ्रेयः स्यान्निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं शाधि मां त्वां प्रपन्नम्। अयं सप्तमः श्लोकः द्वितीय अध्यायस्य। अपि च न हि प्रपश्यामि ममापनुद्यात् यच्छोकमुच्छोषणमिन्द्रियाणाम् अवाप्य भूमा वसपत्नवृद्धं राज्यं सुराणामपि चाधिपत्यम्। अयम् अष्टमो श्लोकः द्वितीय अध्यायस्य। ये त्रिक है, तीन श्लोक साथ में लेकर इसको हमने कुछ एक्सरसाइज, पांच एक्सरसाइज पहले देखी है, छठी एक्सरसाइज देखते हैं जिसमें वाक्यों के बारे में अर्थ करके थोड़ा व्याकरण बताया है। जैसे इसमें यत् मम शोकम इंद्रियाणाम उच्छोषणम च अपनुद्यात, जिससे मेरी जो उदासी शोक है और मेरे इंद्रियों का उच्छोषण, मेरे जो फाइव सेंस ऑफ ऑर्गन जल रहे हैं वो समाप्त हो जाए, ऐसा अर्जुन निवेदन करते हैं कृष्ण से। तो ये गौण वाक्यांश है। यहाँ क्रियापद अपनुद्यात, नोदयति, नुद्यात, नुदति और अब उपसर्ग से अपनुद्यात लोट लकार का रूप है, दूर हो जाए। और संबंध सूचक कारक है कर्तृपद यत और कर्मपद में शोकम उच्छोषणम दो शब्द है। मम कैसे बनेगा? अस्मत् मूल शब्द है जिसको pronoun of first person I या वी से होता है, सर्वनाम है, और तस्य षष्ठी विभक्ति एक वचनम मम। मम आवयोः अस्माकम ऐसे रूप चलता है। शोकम शब्द कैसे बनेगा? शुच धातु जो कि परस्मदि परस्मैपदी है, भ्वादिगण में पठित है, इसका किस अर्थ में प्रयोग होता है? टू ग्रीव, दुख करने के अर्थ में, शोक करने के अर्थ में हम सब जानते हैं। और तस्मात् पुल्लिंगी नाम शोक, सैडनेस के लिए या मेलंकनी के लिए द्वितीय विभक्ति एक वचन में यह रूप बना है। इंद्रियाणाम, इंद्रिय कहते हैं बॉडी ऑर्गन, नपुंसक लिंग है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन, इंद्रिय से इंद्रियाणाम। उच्छोषणम, उत उपसर्ग पूर्वक शुच धातु है, शोक के लिए शुच धातु थी, उत उपसर्ग उच्छोषणम बन जाएगा ल्युट प्रत्यय करके। ये चौथे गण में पठित है परस्मैपदी धातु, टू बिकम ड्राई और टू बिकम वीक, इस अर्थ में धातु का प्रयोग होता है। नपुंसक लिंग उच्छोषणम, वीकनेस, तस्य द्वितीय विभक्ति एक वचन। अपनुद्यात, अब नुद धातु जो कि परस्मैपदी है और छठे गण में पठित है, अप उपसर्ग पूर्वक इस धातु का प्रयोग किया है लोट लकार में, टू ड्राइव अवे, दूर करना। तस्य आशीर्लिंग लकारे, आशीर्लिंग में यह प्रयोग किया हुआ है, आ, लोट में नहीं है। प्रथम पुरुष एक वचन, यत मम शोकम इंद्रियाणाम उच्छोषणम च अपनुद्यात, what will drive away my melancholy and weakness of my body. तत् छह का दूसरा मतलब हम लेते हैं प्रकरण, अहम न प्रपश्यामि, तत् भी ब्रैकेट में है, अहम भी ब्रैकेट में है, तो नकारात्मकम क्रियापदम न प्रपश्यामि है, स्वाभाविकम अध्याहृतम कर्तृपदम अहम है, अध्याहृतम कर्मपदम तत् है। प्रपश्यामि प्र उपसर्ग पूर्वक दृश्य धातु परस्मैपदी भ्वादिगण में पठित है, सी क्लियरली पश्यामि देखता हूं, तस्य वर्तमान काले उत्तम पुरुष एक वचनम। तत् अहम न प्रपश्यामि, what I do not see. त्वाम प्रपन्नम विशेषणवाचक गौण वाक्यांश है, भूतकालवाचक विशेषणवाचक धातु साधित प्रपन्नम। कैसे बनेगा ये मैं आपको बताऊंगा। धातु साधितस्य कर्मपदम त्वाम, धातु साधित विशेष्य पद प्रधान वाक्यांश में माम, त्वाम युष्मत् शब्द का जो कि pronoun of second person you से बनता है, द्वितीय विभक्ति एक वचन। प्रपन्नम कैसे बनेगा देखते हैं। प्र उपसर्ग पूर्वक पद धातु और चतुर्थ गण में पठित है आत्मनेपदी और दशम गण में भी आत्मनेपदी है, to approach, to submit to, इस धातु से तस्मात् भूतकालवाचक विशेषण बनेगा प्रपन्न, माने one who is at the feet, one who is in submission. अत्र पुल्लिंग द्वितीय विभक्ति एक वचन। त्वाम प्रपन्नम being in submission to you.
माम त्वम शाधि प्रधान वाक्यांश। मुझे मुझे बताइए, मुझे गाइड कीजिए। क्रियापदम शाधि, स्वाभाविकम अध्याहृतम कर्तृपदम त्वम, कर्मपद माम, माम अस्मत् का बनेगा, हम जानते हैं, त्वम युष्मत का बनेगा, शाधि शास धातु से to teach, to train, to guide, इस अर्थ में, आज्ञार्थ में मध्यम पुरुष एक वचन। माम त्वम शाधि, you please guide me. Overall meaning इसका संक्षेप में बता दूं क्योंकि समय पूरा होने जा रहा है। Whether we should win और if they should win over us, which one is better for us, we do not know this. By killing whom we would not desire to live, those very Dhartarashtras are standing in the front. I, whose natural instincts and faculties are afflicted by the fault of poverty of mind and whose mind and intellect and are confused about the appropriate conduct, am asking you, what will most certainly be beneficial to me? You tell that I am your disciple. Even my attaining unchallenged prosperous reign on the earth or kingdom of heavens, what will drive away my melancholy and weakness of my body that I do not see? You please guide me, being in submission to you. इस प्रकार से इन तीनों श्लोकों का अर्थ पूरा होता है। और मैं आपके सामने इसके छंद के बारे में, ये मुक्त छंद है, मुझे अगले व्याख्यान में संक्षेप में मैं बता दूंगा। एक बात इन तीनों श्लोकों में जो मैं कहना चाहता हूं, श्रीमद् भगवद गीता में ये जो वाक्य है ममापनुद्याद यच्छोक मुच्छोषणम इंद्रियाणाम अवाप्य, ये could as well be the longest conjugated word in Shrimad Bhagavad Gita. और इसके साथ ही हम यहाँ अपना व्याख्यान पूरा करते हैं क्योंकि समय पूरा हो रहा है। जो शेष थोड़ी इसका जो व्याख्यान है वो हम अगले अपने लेक्चर में लेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।